नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। एक बार फिर से स्वागत है हमारे स्पेशल प्रोग्राम राजनीतिक गलियारा में, जिसमें हम चर्चा करने जा रहे हैं राजस्थान के सियासी संकट के बारे में। राजस्थान में मौजूदा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व डिप्टी CM sachin pilot के बीच बीते लंबे वक्त से जंग छिड़ी हुई है। आलाकमान sonia gandhi इस जंग से परेशान हो चुकी हैं और जिम्मेदारी सौंप दी गई है अध्यक्ष MallikarjunKhadge के साथ साथ नए प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा को। सुखजिंदर सिंह रंधावा लगातार बैठकें करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इस बैठकों का असर ये देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर विधायक उनकी बैठकों में शामिल तक नहीं हो रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा बेशक खत्म हो चुकी है, लेकिन हाथ से हाथ जोड़ो अभियान जारी है। 26 जनवरी के मौके से हाथ से हाथ जोड़ो अभियान की शुरुआत हुई और यह हाथ से हाथ जोड़ो अभियान priyanka gandhi वाड्रा के नेतृत्व में चल रहा है। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर sachin pilot की नाराजगी लगातार बढ़ती ही जा रही है। sachin pilot जो priyanka gandhi के साथ कदमताल मिलाते हुए नजर आते थे एक वक्त, लेकिन आज वह उनके इस अभियान में शामिल होने तक नजर नहीं आ रहे हैं और ना ही वह सम्मेलन में भाग ले रहे हैं, क्योंकि अजमेर और जयपुर में जो सम्मेलन हुए हाथ से हाथ जोड़ो अभियान को ध्यान में रखते हुए नए प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने इन सम्मेलन में अपनी बात रखी और यहां पर यही देखने को मिला कि कई ऐसे विधायक और वरिष्ठ नेता रहे जो इसमें शामिल नहीं हुए। तो वहीं sachin pilot का नाम भी इसमें जुड़ा हुआ है, क्योंकि देखा जाए तो sachin pilot को लेकर यही कहा जा रहा है कि sachin pilot अब इन बैठकों में शामिल नहीं हो रहे हैं, क्योंकि CM पद की दावेदारी के लिए उन्हें आगे शायद नहीं किया जा सकता, क्योंकि साल 2020 में उनके बगावती सुर देखने को मिले। उन्हीं चीजों को ध्यान में रखते हुए गहलोत गुट ने 25 सितंबर की रात बीते साल 2022 में cp joshi को अपना इस्तीफा सौंप दिया और यहां पर देखा जाए तो अनुशासनहीनता के मामले में महेश जोशी, शांति धारीवाल और धर्मेंद्र राठौड़ फंसते हुए नजर आए हैं। दावे ये किए जा रहे हैं कि कहीं ना कहीं अब इनके इस्तीफे की मांग एक बार फिर से की जा सकती है। MallikarjunKhadge ने हाई लेवल की बैठक तो बुलाई, लेकिन हाई लेवल की बैठक इन तीनों मंत्रियों को लेकर नहीं हो पाई थी दिसंबर के महीने में। sachin pilot एक बार फिर से यहां पर मांग कर सकते हैं। और दूसरी ही तरफ cp joshi ने राजस्थान हाईकोर्ट से जो याचिका दायर की गई उसको लेकर भी यहाँ पर खुलासे हुए हैं। एक एक करके विधायकों ने अपने इस्तीफे वापस लेने के लिए उनके पास पहुंचे और एक एक करके विधायकों ने अपनी बात रखी, क्योंकि देखा जाए तो यहां पर यही बात सामने आई है, कहीं ना कहीं रणनीति रही शांति धारीवाल की और कहीं ना कहीं इस साजिश के पीछे हाथ बताया जा रहा है सीएम अशोक गहलोत का। तो क्या अशोक गहलोत वाकई में सीएम कुर्सी ना छोड़ने के चलते यहां पर यह बड़ी साजिश रचते हुए नजर आए हैं? अगर ऐसा है तो क्या अशोक गहलोत पर कोई बड़ी कार्रवाई हो सकती है, कोई कड़ा एक्शन लिया जा सकता है? और दूसरी ही तरफ गहलोत सरकार यहां पर कई बार कई सामाजिक मुद्दों के चलते भी निशाने पर आई है और sachin pilot जमीनी स्तर से जुड़ते हुए जो नजर आए हैं उन्हें काफी पसंद किया गया है।
तो बात करेंगे यहाँ पर हमारे सहयोगी दीपक से कि आखिरकार उनकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया रहेगी। तो सबसे बड़ा और अहम सवाल दीपक आपसे यही है, अशोक गहलोत की सरकार का जो कार्यकाल हम सभी ने देखा, उस कार्यकाल से आप कितना सेटिस्फाई हैं? बीते साल हमने देखा करौली में हिंसा हुई और भी बाकी जगह पर ईद के मौके पर जोधपुर में हिंसा देखने को मिली, उस वक्त गहलोत सरकार गिरती हुई नजर आई, कोविड काल में भी घिरती हुई नजर आई और एक बार फिर से यहाँ पर जिस तरीके से अडानी ग्रुप यहाँ पर मुसीबतों का सामना कर रहा है, उसके चलते बेरोजगारी अब राजस्थान में बढ़ सकती है। आप इसे किस नजरिए से देखते हैं?
देखिए, राजस्थान में सबसे पहला तो अभी हालिया मुद्दा जो पेपर लीक का मुद्दा वो सबसे ज़्यादा गरमाया हुआ है, क्योंकि अभी हाल ही में जो विधानसभा सत्र हुए थे उसमें तमाम विपक्ष ने ये बात कही थी कि जो भी गहलोत सरकार के 2019 के बाद से कदम रहे वो सारे कहीं ना कहीं जनता के खिलाफ रहे, खासकर बच्चों के खिलाफ रहे, रोजगार की संख्या घटती चली गई। लेकिन अगर ऑल ओवर इन इंडिया देखा जाए तो कांग्रेस ये कहती है कि बेरोजगारी का मुद्दा केंद्र सरकार की वजह से बढ़ा, तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों आमने सामने। अभी हाल ही में जब बजट पेश किया गया दो हज़ार तेईस का, ये अंतरिम बजट माना जा रहा है चुनाव से पहले, इसके बाद जो बजट पेश होगा वो भी चुनावी बजट के तौर पर ही देखा जाएगा। लेकिन sachin pilot ने जो बयान दिया उस पर गौर करने वाली बात यह कि आखिरी जो लाइन थी कि केंद्र सरकार ने राज्य सरकार के साथ भेदभाव किया, जहां पर उनकी डबल इंजन की सरकार है उसमें अच्छा बजट दिया, और जहां पर राजस्थान जैसे हो गए राज्य, कई सारे राज्य जहां पर तमाम राज्यों में विपक्ष की सरकार है, वो सारी सरकारों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने कुछ ऐसे बजट पास किए जिससे वहां की जनता त्रस्त होती नजर आए और केंद्र सरकार के आगे राज्य सरकार बेबस हो जाए माफी मांगने के लिए, मजबूर होने के लिए। ये sachin pilot का खुलासा था। बात रही गहलोत सरकार गिरने की ना गिरने की, इक्यासी विधायकों का हम मामला लगातार देख रहे हैं। cp joshi ने भी गुस्से में ही ये बयान दे दिया था कि उनको पता है नियम कानून क्या है, क्योंकि cp joshi पर भी सितंबर के महीने के बाद से सवालात खड़े किए जा रहे हैं। पहले ये जानकारी सामने आई थी कि उन इक्यासी विधायकों ने जाकर खुद इस्तीफा दिया था, जो कि नियम एक सौ तिहत्तर के तहत आता है। लेकिन उसके बाद उसी नियम के अगले पड़ाव में देखा जाए तो दूसरा नियम यह भी जुड़ता है कि अगर कोई और शख्स उनका इस्तीफा लेकर फोटोकॉपी के स्टेटमेंट के रूप में आता है तो उसको सुनवाई करने से पहले जांच की जा सकती है, और जांच में कितना समय लगेगा ये कहना बहुत मुश्किल है। तो छह बड़े विधायकों ने मिलकर, मंत्रियों ने मिलकर, जिसमें खाचरियावास, जिसमें महेश जोशी, जिसमें धर्मेंद्र राठौड़, जिसमें एक निर्दलीय विधायक भी थे, वो सब मिलकर गए थे। उन्होंने इक्यासी विधायकों का इस्तीफा कलेक्ट किया था। लेकिन इक्यासी विधायकों की तरफ से ये खुलासा हुआ कि हमने अपनी मर्जी से नहीं बल्कि हमने किसी के कहने पर इस्तीफा दिया था, उस नाम का खुलासा नहीं करा। तो अभी हाल ही में यहाँ पर दीपेंद्र सिंह शेखावत ने यह बात कही कि आला कमान को इस पर जांच करनी चाहिए, और जांच होगी तो सबको पता है किसका नाम सामने आएगा, क्योंकि जो दिल्ली तक माफी मांगने चले गए थे अशोक गहलोत, हो सकता है उनका नाम हो या किसी और का नाम हो।
तो क्या दीपक, इन सारी ही साजिशों पर अगर गौर किया जाए तो क्या यही लगता है कि अशोक गहलोत का हाथ रहा?
जी
क्योंकि पायलट गुट का जो मामला पहले से ही सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था, लंबित था, उस पायलट गुट को लेकर राजस्थान हाईकोर्ट तक पहुंच गए cp joshi और यही कहा जाने लगा कि cp joshi गहलोत पर मेहरबान है और पायलट गुट पर यहाँ पर दबाव है अशोक गहलोत के गुट का और अशोक गहलोत का। दूसरी ही तरफ यहाँ पर देखा जाए तो cp joshi को लेकर कहा जाने लगा कि मुख्यमंत्री पद कहीं ना कहीं वह चाहते हैं या फिर रघु शर्मा को आगे करना चाहते हैं गहलोत, मतलब अपने गुट में से किसी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए। तो क्या इसी चीज के लिए, इसी सीएम कुर्सी के लिए यहाँ पर गहलोत ने वाकई में ये प्लानिंग प्लॉटिंग की है?
देखिए, अगर हम, हम हिमाचल का उदाहरण दें तो प्रतिभा सिंह चाहती थी कि उनके बेटे विक्रमादित्य सिंह सीएम बने, लेकिन कांग्रेस और priyanka gandhi ने बहुत सोच समझकर यह फैसला लिया कि इस बार जो काबिल नेता वही सीएम बनेगा, जो गलतियां उन्होंने की, गलतियों से उन्होंने सीखा। मध्य प्रदेश, राजस्थान में सरकार बनी थी 2019 के चुनाव से पहले, लेकिन दोनों ही राज्यों में सरकार गिरने की नौबत आई। एक सरकार गिर गई, दूसरी सरकार दो बारी गिरते गिरते बची 2020 और 2022 में। तो कांग्रेस आलाकमान इस गलतियों से सीख चुका है और इस बार फैसला वो लेगा तब जब कोई सही नेता उनको प्रबल दावेदार दिखेगा। अगर उनको वहां पर लगा यहाँ पर सुखजिंदर सिंह सुक्खू अच्छे दावेदार है तो उन्होंने सुक्खू को सीएम बनाया। बात आती है राजस्थान की कि राजस्थान में अगर उनको लगेगा कि ये नेता दावेदार है तो जरूर उसको आगे बढ़ाया जाएगा। जैसे cp joshi को 2008 में आगे बढ़ाया गया था, ऐसा नहीं था कि पायलट तब नहीं थे, पायलट तब भी थे, गहलोत तब भी थे, लेकिन cp joshi प्रबल दावेदार थे तो उनको आगे किया गया था। वो एक वोट से चूक गए थे सीएम बनते बनते। तो ये सारी चीजें आला कमान तय करेगा, ये गहलोत नहीं तय कर सकते। अगर गहलोत को तय करना था तो वो अध्यक्ष बन जाते, फिर चाहे अपनी कितनी मनमानी करते, ये हर कोई जानता था कि अगर गहलोत अध्यक्ष बन जाते तो उनका फैसला आखिरी फैसला होता, लेकिन उन्होंने सीएम कुर्सी नहीं छोड़ी। सीएम कुर्सी ना छोड़कर भी शायद उनका ये गलत फैसला रहा, क्योंकि अब आने वाला वक्त जो बता रहा है कि गहलोत के पास सबसे बड़ा पद जो बचा है वो आखिरकार अध्यक्ष पद ही बचा है। ऐसे ना करते वैसे उनको दोबारा अध्यक्ष पद पर आना पड़ेगा। पायलट को अगर CM पद नहीं देना चाहते तो उस व्यक्ति का नाम बता दे जिसको वो CM पद देना चाहते, क्योंकि उसमें भी तीन चार नाम है, जैसे रघु शर्मा, तमाम नाम है।
तो आ, आखिरी सवाल यही रहेगा दीपक यहाँ पर कि अगर अशोक गहलोत की आ, को लेकर जिस तरीके से यहाँ पर दावे किए जा रहे हैं, तो क्या MallikarjunKhadge, sonia gandhi, rahul gandhi, priyanka gandhi ये चारों मिलकर यहाँ पर इसके लिए भी कोई कार्रवाई करवाएंगे?
जी
क्योंकि सुखजिंदर सिंह रंधावा यहाँ पर बैठकों में शामिल ना होने पर sachin pilot के लिए और बाकी विधायकों के लिए कारण बताओ नोटिस जारी कर चुके हैं। पायलट गुट के लिए यहाँ पर देखा जाए कई सख्त एक्शन लिए गए हैं, लेकिन अब यहाँ पर बात अशोक गहलोत पर आती है। क्या CM पद को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर गहलोत के लिए कोई एक्शन लेने की जरूरत पड़ती है?
देखिए, सबसे पहले तो सुखजिंदर सिंह रंधावा को नहीं बोलना चाहिए था अशोक गहलोत के रहते हुए। गहलोत अपने राज्य में अपने विधायकों को संभाले और अगर कोई यात्रा का ऐलान आला कमान ने किया है तो गहलोत को इन सब यात्रा पर फोकस रखना चाहिए था। रंधावा प्रभारी, उनकी जिम्मेदारी बनती है, गहलोत की भी जिम्मेदारी बनती है। रही बात पायलट की, तो पायलट की न्यूज़ सामने आई कि वो जो हफ्ता होता है, हफ्ते के आखिर में अपने परिवार से दिल्ली मुलाकात करने के लिए जाते हैं, इसी वजह से वो शायद इस, उस यात्रा में शामिल ना हो पाए, वरना तो आला कमान की वो हर बात मानते हैं, आपने हमने अच्छे तरीके से देखा है। और रही बात गहलोत के CM पद के खिलाफ रंधावा के फैसले की, तो आप भी जानते हैं कि सुखजिंदर सिंह रंधावा एक पूर्व डिप्टी सीएम रहे हैं, वो भी पंजाब के, और गहलोत तीन बार मुख्यमंत्री रहे, तो आप भी जानते हैं एक्सपीरियंस और ताकत किसके पास ज़्यादा है, गांधी परिवार और आला कमान दोनों को ध्यान में रखें तो।
बहुत बहुत शुक्रिया दीपक। जैसा कि यहाँ पर आपने देखा जाना कि आखिरकार रणनीतियां क्या कुछ हो सकती है। अब देखा जाए तो अशोक गहलोत को यहाँ पर क्या वाकई में इस्तीफा देने की जरूरत पड़ सकती है, क्या वाकई में यहाँ पर कार्रवाई हो सकती है? क्योंकि देखा जाए तो sachin pilot श्रीनगर पहुंचे थे भारत जोड़ो यात्रा के समापन समारोह में, वहीं 16 से 20 जनवरी तक वह शक्ति प्रदर्शन करते हुए नजर आए। तो ये कुछ बड़ी वजह हो सकती है जिसके चलते वह शायद सम्मेलन में शामिल नहीं हो पाए हैं। अब यहाँ पर बात आती है अशोक गहलोत के कार्यकाल पर, अशोक गहलोत की साजिशों पर। तो क्या आप यहाँ पर अशोक गहलोत को लेकर यहाँ पर कोई प्रतिक्रिया देना चाहते हैं तो आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में।
देखना दिलचस्प होगा आलाकमान और अध्यक्ष की तरफ से यहाँ पर क्या कुछ अहम फैसले सुनाए जाएंगे और rahul gandhi ने जो कहा था कि जल्द ही अच्छी खबर मिलेगी, क्या वो अच्छी खबर जल्द मिलेगी? क्या वाकई में priyanka gandhi वाड्रा CM पद पर sachin pilot को देखना चाहती हैं? क्या वह sachin pilot के समर्थन में कोई फैसला सुनाएंगी? ये बता सकते हैं आप, यहाँ पर अपनी राय प्रतिक्रिया रख सकते हैं कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए हम चलते हैं, बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए next9news।